नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Baat Apne Desh Ki। तो आज जो हमारा मुद्दा है वो मुद्दा बहुत अहम है, क्योंकि उस मुद्दे का जनता के साथ जुड़ाव है और साथ ही साथ जुड़ाव है अपराध की दुनिया से। आज का हमारा जो मुद्दा है वो मुद्दा है नैतिकता से जुड़ा हुआ है और उस मुद्दे की जो नींव है वो है सहनशीलता, यानी शुद्ध भाषा में इसको कहा जाता है धैर्य और शुद्ध अंग्रेजी में पेशेंस। आज के समय में हम लगातार देख रहे हैं जिस तरह से अपराध बढ़ रहे हैं और अपराध की जो पुनरावृत्ति हो रही है वो इस तरह ही हो रही है कि जो अपराध है कुछ सुनियोजित है और कुछ बदले की भावना से है। और हत्याओं का दौर जो लगातार चल रहा है, अभी आप लगातार देख रहे हैं किस तरह से उत्तर प्रदेश के कई जिलों में पांच-पांच हत्याएं एक साथ हो रही हैं। और उत्तर प्रदेश क्या देश का कोई कोना ऐसा नहीं है जहां पर हत्याएं ना हो रही हों। और हत्याएं कुछ तो अपराधी करते हैं जो कि सुनियोजित अपराधी हैं, जो कि जिन पर कई मुकदमे दर्ज हैं, वांछित हैं, गैंगस्टर हैं, तमाम मुकदमे उन पर लगे, यानी पेशेवर अपराधी, यानी प्रोफेशनल क्रिमिनल। पर जो कुछ और आंकड़े वो ऐसे हैं कि जो अपराधी हैं वो अपराधी नए हैं और वो अपराधी पृष्ठभूमि के नहीं हैं, ना उनका कोई आपराधिक इतिहास है, वो अपराधी हैं और केवल और केवल अचानक अचानक कैसे, बदले की भावना से, कष्ट से, तकलीफ से, शोषण से, पीड़ा से, तमाम उनके ऊपर जब दिक्कतें आती हैं और उनके साथ गलत होता है तो एक सामान्य आदमी भी अपराधी बढ़कर अपराध को अंजाम दे देता है। और इस समय देश में यही स्थिति चल रही है। और अपराध के आंकड़े महज हत्या तक नहीं है, यहाँ पर आत्महत्या भी हो रही है, क्योंकि आत्महत्या भी एक तरह से अपराध है, अपने आप को ख़त्म कर लेना भी एक अपराध है। और इसमें किस किस की भूमिका रहती है वो भी अपराधी की श्रेणी में ही आते हैं, यानी किसी को आत्महत्या के लिए उकसाना भी अपराध माना जाता है और आत्महत्या करना भी अपराध है। पर चूंकि जो आत्महत्या करता है वो तो इस दुनिया से चला जाता है तो उस पर कोई मुकदमा लाजिम नहीं होता है। पर जो आत्महत्या के लिए वजह या जो आत्महत्या के कारण या जिन्होंने आत्महत्या के लिए इसको प्रेरित किया, उकसाया है, तकलीफ दी है, वो इस दायरे में आता है और मुकदमा उन पर दर्ज होता है और कार्रवाई होती है और कार्रवाई चलती रहती है और आखिरी में इस पर दंड भी मिलता है। पर यहाँ पर जो अपराध हम देख रहे हैं लगातार बढ़ रहे हैं, हत्या, चोरी, डकैती, छिनैती, बलात्कार, रेप, गैंग रेप और सबसे बड़ी बात है कि महिलाओं का शोषण।
और जब महिलाओं के शोषण की बात होती है तो महिलाओं का कई मायने में शोषण होता है। शोषण कार्य वाली जगह पर, शोषण घर में, शोषण परिवार में, शोषण समाज में, और जो शोषण होता है उससे भी एक अलग कुंठा जन्म लेती है। और कुंठा के बाद जब स्त्री परेशान हो जाती है तो वो आत्महत्या करने का विचार करती है और वो आत्महत्या कर लेती है। जैसा कि अभी आपने देखा कि कुछ जगहों पर जब मामले उत्तर प्रदेश में आए हैं, वो मामले ऐसे हैं जहां पर एक महिला दरोगा ने आत्महत्या कर ली। हालांकि कहा जा रहा है कि उसकी हत्या की गई है, खैर वो तो जांच का विषय है, जांच पर स्पष्ट हो पाएगा। और एक अभी जिला पंचायत सदस्य श्वेता सिंह का नाम आ रहा है, उनका बताया जा रहा है उन्होंने आत्महत्या की। हालांकि उनका पति जो है फरार है, उनका भी स्पष्ट नहीं हो पाया है कि हत्या है कि आत्महत्या है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद ये स्पष्ट बात हो पाएगी। पर कहीं ना कहीं जो हत्या हो रही है, आत्महत्या हो रही है या जो भी अपराध हो रहा है, वो परिणाम है हमारी सहनशीलता के ह्रास का। जब सहनशीलता की कमी होती है, जब धैर्य की कमी हो जाती है, तो आदमी एक निर्णय ले लेता है, वो निर्णय होता है अपराध का। यानी जब आदमी के, इंसान की, मानव के हाथ से चीज़ें निकल जाती है, जब उसको लगता है कि उसकी समस्या का समाधान केवल केवल हत्या है, उस सामने वाले को ख़त्म कर देना ही उसका समाधान है, तो वो समाधान को पूरा करने के लिए पेशेवर अपराधी की तरह हत्या को अंजाम दे देता है और बाद में पूरी ज़िंदगी अपनी उस हत्या के कारण अफसोस मनाता रहता है, चाहे जेल में हो और चाहे सामाजिक तौर पे हो। क्योंकि जब कोई जेल से भी निकल के आता है अपराधी, तो भी सामाजिक रूप से उसको वो प्रतिष्ठा नहीं मिलती है जिसकी वो पहले उम्मीद करता था या जिसमें प्रतिष्ठा के साथ वो जीता था। चाहे रेप की बात करें, चाहे गैंगरेप की बात करें, चाहे छेड़छाड़ की बात करें, चाहे हत्या की बात करें, चाहे चोरी की बात करें। और सबसे बड़ी बात यह है कि उत्तर प्रदेश में 2020 की अगर हम बात करें तो लगभग लगभग तीन हज़ार सात सौ उन्यासी हत्याएं की गई, सबसे ज़्यादा हत्याएं। और अगर औसतन हम बात करें तो देश भर में 2020 का अगर आंकड़ा को हम लेते हैं तो लगभग लगभग प्रतिदिन औसतन 70 से 80 हत्याएं हो रही हैं। क्यों हो रही हैं भाई? सारी हत्याएं तो पेशेवर अपराधी नहीं कर रहे हैं, पर यहाँ पर हत्याओं के आंकड़ों की हम बात करेंगे तो हत्याओं के आंकड़ा ये स्पष्ट करता है कि जो हत्याएं जो हो रही हैं बदले की भावना से भी हो रही है, हत्याएं हो रही है हताशा से भी हो रही है, हत्याएं हो रही है जिनको आत्महत्या कहा जा रहा है उनकी भी हत्याएं की जा रही है, क्योंकि आत्महत्या के लिए उकसाना भी हत्या ही माना जाएगा। क्योंकि उसका अगर किसी इंसान की ज़िंदगी गई है और आपकी उसकी ज़िंदगी को जाने में आपकी भूमिका है तो निश्चित रूप से वो भी हत्या ही माना जाएगा।
तो ये हत्याएं क्यों हो रही हैं और समाज को इन हत्याओं को कैसे रोकना होगा? भाई सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि अगर आप समाज में रहते हैं तो सबसे पहले समाज की पृष्ठभूमि को समझना होगा। और आजकल जिस तरह से सिने जगत में एक अलग तरह का माहौल है, जैसी पिक्चरें, ऐसी मूवी, ऐसी वेब सीरीज बन रही हैं, उनसे उनका लोग अनुसरण करने लगे हैं और अनुसरण करने के चलते अब वो सोचते हैं कि उनके कोई समस्या का विकल्प केवल और केवल अपराध ही है। वो मजबूती के साथ वो अपराध करने से पीछे नहीं हटते हैं और इसमें सबसे ज़्यादा अपराध करने में जो शामिल हो जाते हैं वो हो जाते हैं सामान्य आदमी। इसमें पेशेवर पेशेवर अपराधी नहीं होते हैं। पेशेवर अपराधी तो सुपारी लेकर हत्याएं करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट लेकर हत्याएं करते हैं, पर जो हत्याएं आम होती है, अचानक होती है, उनको पेशेवर अपराधी नहीं बल्कि उनको एक सामान्य आदमी अंजाम देता है। सामान्य आदमी की सहनशीलता का लेवल जब कम हो जाता है, जब उसके अंदर नैतिकता खत्म हो जाती है, तो वह हत्या जैसे बड़े अपराध को करने से भी पीछे नहीं हटता है और उसको कोई संकोच नहीं होता है, क्योंकि उसको ये लगता है कि मेरी समस्या का समाधान केवल और केवल सामने वाले की हत्या है। और लगातार इस तरह से मामले बढ़ रहे हैं। एक और अलग चलन हमारे देश में इस समय चल रहा है, वो चल रहा है ऑनर किलिंग। ऑनर किलिंग अमूमन इसका सब जगह व्यापक प्रभाव तो नहीं है, पर उत्तर भारत में हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश जैसे, पश्चिम उत्तर प्रदेश जैसे क्षेत्र में यहाँ पर ऑनर किलिंग बहुत आयत होती है। ऑनर किलिंग होती क्या है? ऑनर किलिंग ये वो किलिंग है जिसमें आदमी सम्मान के चलते अपने ही नाते रिश्तेदारों की हत्या कर देता है। और सबसे ज़्यादा ऑनर किलिंग में हत्याएं होती हैं बेटी की या बेटे की। और अगर किसी का बेटा बेटी भाग जाते हैं, शादी कर लेते हैं और बाद में पकड़े जाते हैं, तो उनके परिवार कुटुंब के लोग समाज प्रतिष्ठा को देखते हुए उन दोनों की हत्या कर देते हैं और इसे ही ऑनर किलिंग कहा जाता है, इसे ही सम्मान के लिए हत्या कहा जाता है। पर ये ऑनर किलिंग क्यों हो रही है? ये अपराध क्यों हो रहे हैं? आत्महत्या क्यों की जा रही है? और लगातार एक सामान्य आदमी अपराधी क्यों बनता जा रहा है? इसका सबसे बड़ा जो कारण है वो है सहनशीलता में कमी। हम लगातार देखते हैं कि जब हम छोटे थे तो हमको पाठ पढ़ाया जाता था, वो पढ़ाया जाता था नैतिक शिक्षा, कि नैतिक शिक्षा के माध्यम से आप समाज को समझेंगे, नैतिक शिक्षा के माध्यम से आप अपनी ज़रूरतों को समझेंगे, नैतिक शिक्षा के माध्यम से आप अपनी सहनशीलता को समझेंगे, अपने धैर्य को समझेंगे कि धैर्य किसी इंसान की ज़िंदगी में, मानव जीवन में कितना आवश्यक है, कितना ज़रूरी है। पर यहाँ पर सहनशीलता लगातार कम होती जा रही है और सहनशीलता के अभाव में लगातार अपराध बढ़ते जा रहे हैं, जिसको रोकने के लिए आपको समाज में विस्तृत परिवर्तन करना पड़ेगा।
भाई आपको जो एक पीढ़ी है, जो नई पीढ़ी है हमारे देश की, जो 21वीं शताब्दी के हिसाब से काम कर रही है, पाश्चात्य संस्कृति के हिसाब से काम कर रही है, जी रही है, वो जीवन शैली हो चुकी है। रात को टहलना हो गया या जो भी आचरण हो गया, जो एक जो एक जीवन शैली, जो एक एक अनुशासित जीवन शैली होती थी वो खत्म हो चुकी है। और अनुशासित जीवन शैली खत्म होने के साथ साथ बढ़ चुकी है कुंठा। कहीं काम की कुंठा, कभी प्रेम की कुंठा, कभी परिवार से दूर रहने की कुंठा, कभी समाज की कुंठा, कभी अपमान की कुंठा। और जब कुंठा बढ़ती है और कुंठा जब बढ़ती चली जाती है तो कुंठा का परिणाम होता है, वो होता है अपराध। क्योंकि इतिहास गवाह है, जब जब कुंठा बढ़ी है तब तक केवल युद्ध हुआ है और परिणाम बहुत बीभत्स हुए हैं। यह अलग बात है कि हम कुंठा को बस में कर सकते हैं या कुंठा को हम अलग हो सकते हैं या कुंठा को उपचार कर सकते हैं, पर उसको उपचार भी आपको स्वयं करना होगा। और इसके लिए सबसे ज़रूरी है वो होती है आध्यात्म। अगर आप कुछ ध्यान करते हैं या कुछ आप आस्था रखते हैं, धर्म में आस्था रखते हैं या कुछ ऐसे जीवन शैली अपनाते हैं जो आदर्श जीवन शैली कहा जाती है और अपने परिवार के बुजुर्गों के साथ कुछ समय बिताते हैं, तो निश्चित रूप से परिवार के बुजुर्ग, कहा जाता है कि परिवार के बुजुर्ग जो बड़े अनुभवी होते हैं आपको एक सही डायरेक्शन या आपको सही दिशा निर्देश देते नजर आते हैं कि आपको इस मामले में क्या करना चाहिए। तो अगर संयुक्त परिवार होता है तो यहाँ पर अपराध की जो जो संख्या है बड़ी कम हो जाती है। तो संयुक्त परिवार का यहाँ होना बहुत ज़रूरी है। जब कोई आदमी परेशान होता है तो अगर वो अपने बड़े बुजुर्गों से सलाह लेता है, अपनी समस्या का निदान पूछता है, तो बड़े बुजुर्ग उसको एक आदर्श सलाह देते हैं कि आप अपनी समस्या का समाधान ऐसे कर सकते हैं। और जब वो अकेला होता है, कुंठा से भरा होता है, तो उसके सामने कोई चीज़ समझ में नहीं आती, फिर उसका जो मन बोलता है, और जब मन हावी होता है तो दिमाग यानी विवेक खत्म हो जाता है, और जब विवेक खत्म हो जाता है तो आदमी अपराध कर बैठता है, जो कि उसको नहीं करना चाहिए। और लगातार जिस तरह से अपराध हो रहे हैं, और इस जो आज की श्रेणी में अपराध हम देख रहे हैं कि इंसान केवल केवल जो कलह की बजाय जो कारण है कष्ट का, सीधा सीधा उसको ही ख़त्म करने के लिए प्रयास करता है। और अब केवल हाथ पैर नहीं तोड़े जाते, लड़ाई नहीं होती है, अब केवल केवल गोली मारी जाती है या नृशंस हत्याएं कर दी जाती हैं, जो कि हम लगातार देख रहे हैं। अभी प्रयागराज में भी आपने देखा किस तरह से पांच लोगों की हत्याएं की गई। कौन किया, कैसे किया, ये तो खैर अभी जांच का विषय है। पर इस मामले में एक बात स्पष्ट होती है कि इंसान का सहनशीलता का जो लेवल है, जो स्तर है, वो ख़त्म हो चुका है। और ख़त्म मैं इसमें इसलिए बोलूँगा कि अगर ख़त्म नहीं होता तो जो लगातार आंकड़े बढ़ रहे हैं उन आंकड़ों में कुछ कमी रह जा सकती है, क्योंकि आंकड़ों में कमी के लिए आपको नैतिकता समझनी होगी और सबसे पहले आपको इस नई पीढ़ी में सहनशीलता को बताना होगा, सहनशीलता क्या होती है।
केवल रोष प्रकट करना, रोष को पाले रहना और रोष पालने के साथ ही अपराध को अंजाम देना, ये नैतिकता नहीं है, सहनशीलता नहीं है। इसलिए आपको धैर्य बनाना है, आपको चीज़ें समझना है और ये हमारे देश की सरकारों का भी काम है कि उनको ऐसे साइकोलॉजी केंद्र, इनको ऐसे मनोवैज्ञानिक केंद्र खोलने चाहिए जहाँ पर अगर कोई आदमी पीड़ित है, तकलीफ में है, उसका दिमाग काम नहीं कर रहा है, तो वो अपने आप को रिफ्रेश कर सके और उसका माइंड वॉश करके उसको सही रास्ते पर लाया जा सके। क्योंकि ये पेशेवर अपराधी सही रास्ते पर आएंगे। हाँ, हालांकि जेल में तमाम तरह की व्यवस्थाएं होती है, पर यहाँ पर जो भी अपराधी होता है उसकी मनोधारणा बन जाती है, उसको सारे वजहों का एक ही हल सूझता है, वो सूझता है अपराध, वो सूझता है हत्या, वो सूझती है चोरी, वो सूझती है गलत यानी लीगल, इलीगल एक्शन। तो अगर हम ऐसे केंद्र स्थापित करें और ऐसे केंद्रों में जो जेल के कैदी हैं वो भी जाएं और जो लोग हैं, सामान्य लोग हैं जिनको लगता है कि हाँ वो परेशान हैं और उनकी परेशानी का कोई इस समय समाधान नहीं दिख रहा है, वो कष्ट में है, कुंठा में है, आत्महत्या करने तक की सोच रहे हैं, किसी को मारने तक की सोच रहे हैं, वो भी ऐसे केंद्रों में जाएं और अपने आप को माइंड वॉश कर सकें और अपने आप को सहनशीलता के साथ भर सकें कि हमको किसी भी समस्या का समाधान धैर्य के साथ हम कर सकते हैं। केवल अपराध ही, किसी की हत्या कर देना ही उस समस्या का समाधान नहीं। तो जो हमारी चर्चा का विषय आज स्पष्ट किया जा रहा है कि हमको अगर नैतिकता का पाठ पढ़ना है, हमको धैर्य का पाठ पढ़ना है, हमको सहनशीलता को का जो है भाव अपने अंदर लाना है, तो सरकार को भी प्रयास करने पड़ेंगे और साथ ही साथ लगातार जो नागरिक है, हमारे देश की जनता है, जनता जनार्दन है, उसको भी अपने अंदर कुछ परिवर्तन करने होंगे, उसको भी शांति का पाठ पढ़ना होगा, उसको भी एक मनोधारणा के साथ जीना होगा, उसको समझना होगा कि अपराध ही अपराध की वजह है। अगर हम किसी भी समस्या का समाधान धैर्य के साथ करेंगे तो ना अपराध होगा और ना अपराध की वजह होगी और ना अपराध की जड़ होगी और ना ही पेशेवर अपराधी होंगे। तो यहाँ पर पेशेवर अपराधी को भी हम अलग-अलग व्यवस्थाओं के माध्यम से समझा सकते हैं, उनकी मनोदशा को चेंज कर सकते हैं, बदल सकते हैं, उनकी मनोधारणा को उन्नत बना सकते हैं, जिसके, जिससे कारण वो अगर युवा है तो देश की प्रगति में हिस्सेदारी लें, अगर वो बुजुर्ग है तो आने वाले पीढ़ी को अपने अनुभव बताएं, जिससे आने वाली पीढ़ी ऐसे भ्रमित रास्ते पर ना चल सके। और अगर वो महिला है तो बताएं कि महिला का धर्म क्या होता है, महिलाओं को कैसे रहना चाहिए। अगर महिलाओं के आचरण करेंगे, महिलाओं के साथ, महिला धैर्य की देवी होती है, धैर्य की पूर्ति महिला में पूरी तरह होती है, सहनशीलता का पूरी तरह महिलाओं में अभाव नहीं होता है, महिलाओं में सहनशीलता होती है, बहुत सहनशील होती है महिलाएं, तो निश्चित रूप से वो अपना अनुभव भी बता सकती है और बता सकती है किस तरह अपने अंदर हम सहनशीलता बढ़ाएं, जिससे कि आने वाली जो पीढ़ी है वो अपराध के रास्ते पर ना चले।
तो यहाँ पर जो हम चर्चा कर रहे हैं वो चर्चा का विषय केवल और केवल इसी बात पर निर्भर करता है कि सहनशीलता अगर हम अपने जीवन में बढ़ा लेंगे तो कहीं ना कहीं जो अपराध है वो बहुत कम हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर अपराध पेशेवर अपराधी कम कर रहे हैं और सामान्य आदमी इस अपराध की दुनिया में ज़्यादा आ रहा है। अगर आप अपराध की बात करें, आप लगातार देख रहे हैं कि डकैती के लिए हत्या, किसी चोरी के लिए हत्या, अचानक हुई हत्या अलग है, पर यहाँ पर हत्याएं सुनिश्चित नहीं हो रही हैं। यहाँ पे हत्याएं आम आदमी कर रहा है, परिवार के साथ भी कर रहा है और दूसरों को मार रहा है, यानी हत्याएं वो कर रहा है जो कि कोई पेशे-, पेशेवर अपराधी है ही नहीं, जिसका कोई आपराधिक इतिहास है ही नहीं, जिसकी कोई आपराधिक पृष्ठभूमि है ही नहीं, जिस पर कोई बड़े मुकदमे है ही नहीं, और वो अपराध कर रहा है। इसका अर्थ स्पष्ट है कि उनमें धैर्य और सहनशीलता की कमी है, जिसके कारण वो अपराध के रास्ते पर बढ़ चुके हैं। और इस अपराध के रास्ते से उनको वापस लाने के लिए और समाज में धैर्य और सहनशीलता का पाठ पढ़ाने के लिए, समाज में धैर्य और सहनशीलता की धारा बढ़ाने के लिए, समाज के मानव जीवन में धैर्य और सहनशीलता का क्या अंग है, किस तरह ये प्रभाव करती है, किस तरह ये काम करती है, किस तरह आवश्यक है, क्या भूमिका है, ये भी समझाने के लिए हमको ऐसे प्रयास करने पड़ेंगे, शासन स्तर पे करने पड़ेंगे और संगठन स्तर पे भी प्रयास करने पड़ेंगे कि हम, और साथ ही साथ इस प्रयास में हमारे बड़े बुजुर्गों की भी जिम्मेदारी है कि अगर वो उनके बच्चे उनके साथ रहते हैं तो उनको नई पीढ़ी, उनको एडवांस श्रेणी के साथ साथ उनको नैतिकता और सहनशीलता का पाठ ही पढ़ाए, जिससे उनको समझ में आए कि किसी समय समस्या का समाधान केवल केवल अपराध नहीं है, केवल केवल हत्या नहीं है, केवल केवल गैंगरेप और रेप नहीं है, केवल केवल बदला नहीं है, केवल केवल ऑनर किलिंग नहीं है, बल्कि उसका समाधान अच्छा भी किया जा सकता है। अगर हम अपने आप को बेहतर कल के रूप में देखना चाहते हैं तो यहाँ पर हमको बदलाव करना होगा, बदलाव जनता को भी करना पड़ेगा और सरकार भी को भी ऐसे कदम उठाने पड़ेंगे जिससे कि जेल में भी जो अपराधी हैं वो जब वहाँ से निकलें तो एक सामान्य जीवन जी सकें और उनकी जो मनोदशा है, मनोधारणा है, वो अपराध से कोसों दूर हो। और आने वाले समय में भी ऐसे केंद्र स्थापित करने होंगे जहां पर लोग अगर कुंठा से भरे हुए हैं, ग्रसित हैं, उनको तकलीफ है, उनकी समस्या का समाधान नहीं हो तो उनकी समस्याओं का समाधान किया जाए, उनकी काउंसलिंग किया जाए और उनके अंदर जो सहनशीलता का जो अभाव हो गया, सहनशीलता खत्म हो गई है, उसको दोबारा जागृत किया जा सके। तो आज की चर्चा में हमने स्पष्ट कहा कि सहनशीलता के माध्यम से ही हम बेहतर कर सकते हैं और सहनशीलता के अभाव में ही नुकसान होता है। तो आज की जो चर्चा का विषय था वो सहनशीलता था और धैर्य था। हालांकि दोनों एक ही बात है, सहनशीलता यानी सहन शक्ति और धैर्य यानी पेशेंस, यानी एक ही बात है। पर यहाँ पर अगर हम बेहतर करना चाहते हैं तो देश की जनता को भी ये समझना होगा, नागरिक को भी समझना होगा कि हम अपने अंदर कैसे सहनशीलता के भाव को बढ़ाएं, क्योंकि हत्याएं कुछ नियोजित है, कुछ डकैती और चोरी संबंधित होती हैं, पर कुछ हत्याएं ऐसी होती हैं जो कि सामान्य आदमी अंजाम दे रहा है, चाहे वो ऑनर किलिंग की हत्या हो या आत्महत्या के लिए उकसाने की हत्या हो या कुंठा से भरी बदलाव की हत्या हो। तो यहाँ पर अगर हत्या में कमी करना है, अपराध में कमी करना है, तो हमको धैर्य को बढ़ाना होगा, सहनशीलता के साथ जीना होगा और साथ ही साथ सरकार का भी प्रयास होना चाहिए कि ऐसे केंद्र स्थापित किए जाएं जहाँ पर लोग अगर कुंठा से ग्रसित हैं तो उनका इलाज हो सके और वो अपने सामान्य जीवन जी सके, जिससे एक सामान्य आदमी कभी अपराध की नज़र में और सब कभी अपराध के रास्ते पे ना जा सके और उसकी जो सामाजिक प्रतिष्ठा है वो लगातार बनी रहे। तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।